नमस्कार, मैं हूं abhishek त्यागी। abhishek sharma ने तूफानी शतक लगाया, उसके बावजूद उनके करियर पर खतरा मंडराया। जी हां, abhishek sharma दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले का आपको याद है ना, तूफानी अंदाज में शतक लगा दिया था, तेज तर्रार शतक लगाकर कई रिकॉर्ड तोड़ डाले थे, बड़ी चर्चा हो रही थी, युवराज सिंह से तुलना की जा रही थी, कहा जा रहा था कि भाई साहब टीम इंडिया को दूसरा युवराज मिल गया, गेंदबाजी भी करता है, बल्लेबाजी भी करता है, लंबे लंबे छक्के लगाता है, शानदार बल्लेबाजी की थी और खूब चर्चा थी। और यह भी कहा जा रहा था कि abhishek sharma को अब टीम इंडिया में ओपनर के तौर पर परमानेंट कर देना चाहिए, abhishek sharma को नीचे नहीं खिलाना चाहिए, abhishek sharma को टीम इंडिया में लगातार मौके देने चाहिए। यह बात उसके बाद लगातार चल रही थी। लेकिन अब क्या हुआ? अब क्या हुआ? अब यह हुआ कि एक खिलाड़ी के करियर को कैसे बर्बाद किया जाता है, एक खिलाड़ी को कैसे डिमोटिवेट किया जाता है, एक खिलाड़ी को शतक लगाने के बाद कैसे बाहर का रास्ता दिखाया जाता है, यह abhishek sharma के इस रिकॉर्ड से आप देख सकते हैं। क्योंकि शतक लगाने के बाद abhishek sharma की बल्लेबाजी नहीं आई है, शतक लगाने के बाद abhishek sharma को उस तरीके से प्रमोशन नहीं मिला जैसे उनको मिलना चाहिए था। शतक लगाने के बाद abhishek sharma को ओपनर, ओपनर के तौर पर खिलाया नहीं जा रहा है क्योंकि जायसवाल अंदर आ गए। अब यहां पर जायसवाल की कोई हम बुराई नहीं कर रहे हैं, हमें नहीं, हम नहीं कहते कि जायसवाल बुरा खिलाड़ी, हम चाहते हैं कि जायसवाल खेले, हमें पता है कि जायसवाल भी बहुत टैलेंटेड खिलाड़ी है, लेकिन abhishek sharma भी तो टैलेंटेड खिलाड़ी है। अब यहां पर एक चर्चा शुरू होने लगी है कि भाई साहब shubman gill अपने आप को प्रमोट करने के चक्कर में खुद कप्तान है इसलिए अपने आप को ओपनर के तौर पर खिला रहे हैं या abhishek sharma को नीचे खिलाया जा रहा है, abhishek sharma को ओपनर के तौर पर shubman gill नहीं उतार रहे हैं। ये आरोप shubman gill के ऊपर लग रहे हैं कि कप्तान है, कप्तान होने के नाते abhishek sharma का करियर shubman gill बर्बाद कर रहे हैं। ये आरोप shubman gill के ऊपर लग रहे हैं कि भाई साहब जब आपके पास दो तूफानी खिलाड़ी हैं, जब आपके पास दोनों लेफ्ट हैंडर आतिशी बल्लेबाज हैं, तो आप पावर प्ले में उनका फायदा क्यों नहीं उठाते? इस तरीके की चर्चाएं चलें क्योंकि shubman gill लगातार उस तरीके के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी नहीं करते हैं शुरुआत में जैसा कि करना चाहिए। abhishek sharma उनसे बहुत बेहतर स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हैं। तो यहां पर अब यह कहा जा रहा है कि भाई साहब shubman gill अपनी कप्तानी में abhishek sharma को इसीलिए डिमोटिवेट कर रहे हैं, इसीलिए नीचे खिला रहे हैं ताकि उनकी जगह बनी रहे और abhishek sharma दूसरे ओपनर के तौर पर ना उभरे। इस तरीके के आरोप shubman gill के ऊपर लगाए जा रहे हैं क्योंकि जब से abhishek sharma ने शतक लगाया है उन्हें ओपनर के तौर पर मौका ही नहीं दिया गया। लगातार क्रिकेट फैंस का कहना है कि abhishek sharma को आप ओपनर के तौर पर क्यों नहीं खिला रहे हैं, क्योंकि abhishek sharma का शतक कोई छोटा मोटा शतक नहीं था, सबसे तूफानी शतक था, तेज तर्रार शतक था, लगातार बेहतर बल्लेबाजी करके दिखाई थी। और उस वक्त क्रिकेट के दिग्गज भी कह रहे थे कि भाई साहब टीम इंडिया को यही तो खिलाड़ी चाहिए, ऐसा ही तो खिलाड़ी चाहिए जो आकर ऊपर रन बनाए और नीचे आकर गेंदबाजी से विकेट चटकाए, अच्छा ऑलराउंडर हो, बेहतर बल्लेबाजी करता हो, यही तो खिलाड़ी टीम इंडिया को चाहिए था। युवराज सिंह जैसा खिलाड़ी तो चाहिए था, सुरेश रैना जैसा खिलाड़ी चाहिए था जो गेंदबाजी भी करता हो बल्लेबाजी भी करता हो। और जब abhishek sharma आए, उस तरीके का खिलाड़ी जब टीम इंडिया को मिला, तो भाई साहब उसको प्रमोट करने की बजाय डिमोटिवेट किया जा रहा है, उसे लगातार ओपनर के तौर पर नहीं खिलाकर नीचे खिलाया जा रहा है, नीचे मौका नी, नीचे मौका नहीं आता, यह सबसे बड़ा सवाल है। तो यहां पर abhishek sharma के करियर को बर्बाद किया जा रहा है, यह कहा जा रहा है कि abhishek sharma के करियर को शतक लगाने के बाद बर्बाद कर दिया गया, वो दूसरे करुण नायर बन गए, उनके करियर के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। आपका क्या कहना है? क्या आपको भी लगता है वास्तव में abhishek sharma के साथ गलत हो रहा है, abhishek sharma को ऊपर खिलाना चाहिए? कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.